आज हम नंबर्स की वैल्यू के बारे में जानेंगे, ठीक है।
नंबर में डिजिट की वैल्यू दो टाइप के होते हैं। चलो आओ देखते हैं।
एक है आपका Place value, दूसरा है आपका Face value. Place value हम जो नंबर लिखते हैं उस नंबर में हम जो डिजिट यूज करते हैं zero one two three four five six seven eight nine, ऐसे ही दस डिजिट हम जो यूज करते हैं, हमारा जो Face value है, जो डिजिट जितना है उसका Face value उतना ही है, लेकिन Place value वो अलग है। आओ देखते हैं Place value क्या है। एक नंबर है, ठीक है, ये नंबर में जो हमारा सात डिजिट नंबर है, इसका अगर हम ग्रेड में लिखेंगे तो ऐसा ही होगा। देखो, और जिसके यहाँ का वन प्लेस में है क्या थ्री, टेन प्लेस में क्या नाइन है, हंड्रेड प्लेस में सेवन है, थाउजेंड प्लेस में एट है, फिर टेन थाउजेंड में फाइव है, लैक्स में टू है, टेन लैक्स में वन है। तो ये जो नंबर है इसमें अगर हम ये जो फाइव का अगर दो वैल्यू ले जाए, ठीक है, फाइव का दो वैल्यू ले जाए, एक है Place value और दूसरा है Face value. तो फाइव का जो Place value होगा वो कितना होगा, फिफ्टी थाउजेंड। उसी तरह अगर फाइव का Face value होगा कितना, फाइव का Face value होगा फाइव, जितना फाइव का डिजिट है वही उसका वैल्यू है फाइव। ओके, अब चलो और एक नंबर लेके देखते हैं। अभी देखो यहाँ पे और एक सेवन डिजिट नंबर है, इसका अगर हम ग्रेडेशन देखेंगे तो ऐसे ही है, वन प्लेस में फाइव है, टेन प्लेस में टू है, हंड्रेड प्लेस में फोर है, थाउजेंड प्लेस में एट है और टेन थाउजेंड प्लेस में सिक्स, लैक्स प्लेस में सेवन है, टेन लैक्स में नाइन है। तो इस नंबर में अगर हम फोर का दो वैल्यू देखेंगे तो उसमें दो वैल्यू है, एक है Place value, Place value कितना है फोर, फोर हंड्रेड प्लेस में है, इसका मतलब फोर का वैल्यू हो गया, Place value हो गया फोर हंड्रेड। उसी प्रकार अगर हम Face value देखेंगे तो फोर का Face value कितना है, फोर का Face value है फोर। ओके।
वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।